गुड आफ्टरनून फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर अतुल लोहिया। जो लोग स्पेशली बीपीएससी की तैयारी कर रहे हैं और जिनका ऑप्शनल Public Administration या लोक प्रशासन विषय है, उनके लिए एक छोटी सी इंफॉर्मेशन देने के लिए ये वीडियो लेके आया हूं मैं। फ्रेंड्स, आपका फोकस बीपीएससी पे है, फॉर्म भरा है, सिक्सटी सेवेंथ बीपीएससी का प्रीलिम्स देने जा रहे हैं, तो आपको भली भांति जानकारी है इस बात की कि पहले दिसंबर में प्रीलिम्स संभावित था, चुनाव की वजह से डेट बढ़ी और तेईस जनवरी को प्रीलिम्स के आयोजन की तारीख तय की गई। और लेकिन अब देख रहे हैं कि तेईस जनवरी को भी सिक्सटी सेवेंथ बीपीएससी प्रीलिम्स का एग्ज़ाम नहीं होना है। कारण बताया जा रहा है कि बहुत ज़्यादा लोगों ने आवेदन किया है, उतने लोगों के एग्ज़ाम की व्यवस्थाएं करने में समय लग रहा है बीपीएससी को। फरवरी और मार्च में एग्ज़ाम स्कूल्स के होते हैं तो सेंटर खाली नहीं है। तो इन सब चीज़ों को देखते हुए माना जा रहा है कि अब सिक्सटी सेवेंथ बीपीएससी प्रीलिम्स का एग्ज़ाम मार्च लास्ट या अप्रैल फर्स्ट वीक में होगा, मतलब उसके पहले होने की संभावना नहीं है, तब हो या उसकी और बाद में हो। तो फ्रेंड्स, अब जो ये कम से कम तीन चार महीने का समय है, अब इसमें क्या करें? प्रीलिम्स की तैयारी तो कर ही चुके हैं। अगर आप सीरियस स्टूडेंट हैं और जब दिसंबर की डेट थी प्रीलिम्स की तो आपने उसके अकॉर्डिंग अपनी प्लानिंग करी, तैयारी करी प्रीलिम्स की, और डेट बढ़ के जनवरी हुई, तब तो लगभग तय था कि जनवरी में तो हो ही जाएगा एग्ज़ाम, तो आपने उसके अकॉर्डिंग प्रीलिम्स की तैयारी शुरू की। लगभग एक महीना बचा है तो अब तक आप प्रीलिम्स की तो मैक्सिमम तैयारी कर ही चुके होंगे, अगर अच्छे स्टूडेंट हैं और प्रीलिम्स पास होने के लिए तैयारी कर रहे हैं तो। लेकिन अब एग्ज़ाम तो मार्च अप्रैल में होना है, मतलब कम से कम मार्च या अप्रैल में, अब उसकी और आगे बढ़े तो कुछ पता नहीं। तो स्वाभाविक सी बात है कि प्रीलिम्स की तैयारी हो गई है तो फिर दोबारा प्रीलिम्स की तैयारी तो नहीं करेंगे।
और चलिए करेंगे भी तो अब अगर 24 घंटे में 12 घंटे पढ़ते हैं तो पूरा 12 घंटे तो प्रीलिम्स की तैयारी नहीं करेंगे, उसका तो कोई औचित्य है नहीं। हाँ, ये बात तो ठीक है कि भाई जितना गुड़ डालें उतनी मिठास होती है, तो फिर तो जीवन भर सालों भर केवल प्रीलिम्स ही पढ़ते रहें, तो ऐसा नहीं हो सकता। एक स्ट्रेटजी के तहत ही आपको आगे बढ़ना होगा। कहने का मतलब इतना है कि चूंकि प्रीलिम्स आगे पोस्टपोन्ड हो गया है, आपको तीन चार महीने का कम से कम समय मिल गया है, तो अब इसका मतलब ये कदापि नहीं है कि आप अपना पूरा टाइम, पूरी एनर्जी केवल प्रीलिम्स की तैयारी में ही लगाए रखें, बल्कि समझदारी इस बात में है कि अब थोड़ा सा आप कम से कम चार घंटे पाँच घंटे मेंस की तैयारी का भी समय निकालें। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि प्रीलिम्स आप बिल्कुल नहीं पढ़ें, हाँ, लेकिन अगर बारह घंटे पढ़ाई करते हैं तो छः घंटे प्रीलिम्स पढ़ें और छः घंटा मेंस पढ़ें, और छः घंटा मेंस पढ़ें तो स्वाभाविक सी बात है कि ऑप्शनल ज़रूर तैयार कर लें। एक कहें कि गोल्डन अपॉर्चुनिटी आपको मिल गई है कि मेंस की तैयारी भी आप अभी कर लें, एटलीस्ट ऑप्शनल एक बार सिलेबस से गो थ्रू हो जाए, ताकि प्रीलिम्स के बाद ऐसा नहीं लगे कि ऑप्शनल हमारा कुछ तैयार नहीं है या एकदम नया ऑप्शनल है या जीरो से तैयार करना है। प्रीलिम्स के बाद जब ऐसी स्थिति होती है कि अब ऑप्शनल तो अभी बिल्कुल नहीं छुआ हमने, या नया सब्जेक्ट या जीरो से तैयार करना है, या साल भर पहले पढ़ा था, तो तब ये बेस्ट टाइम है कि आप अपने ऑप्शनल को समय दे दें। जीएस मेंस पढ़ें वो भी अच्छा है, लेकिन चूंकि ये मान के चल रहा हूं मैं कि प्रीलिम्स में आप जीएस पढ़ ही रहे हैं तो कहीं ना कहीं मेंस की तैयारी हो रही है उससे। तो वास्तव में जो समय मिल गया है तीन चार महीने का, आपको ऑप्शनल कम से कम एक बार अपना गो थ्रू कर लेना चाहिए अगर बेस्ट स्ट्रेटजी के तहत आप जाते हैं तो। और वैसी स्थिति में अगर ऑप्शनल पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन है तो फिर मैं बस उसी से जुड़ी एक ज़रूरी इंफॉर्मेशन देने आया हूं आपको। 21 दिसंबर से हम एक बिल्कुल नया बैच शुरू करने जा रहे हैं पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के लिए। आप दिल्ली में रहते हैं तो ऑफलाइन मोड में भी बैच है, दिल्ली में नहीं रहते हैं, बिहार में अपने घर पे हैं या बिहार के बाहर भी कहीं आप रहते हैं, बीपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो ऑनलाइन मोड में भी बैच है। 21 दिसंबर से बैच शुरू होने जा रहा है।
लाइव क्लास भी है और रिकॉर्डेड क्लास भी है, सारे ऑप्शन उपलब्ध हैं। आप ऑफलाइन करें, आप ऑनलाइन करें, आप वर्किंग हैं तो केवल रिकॉर्डेड कर लें, केवल तैयारी कर रहे हैं तो लाइव और रिकॉर्डेड दोनों कर लें। सारे ऑप्शन आपके पास हैं, आप अपनी ज़रूरत, अपनी सुविधा के अकॉर्डिंग चूज़ कर सकते हैं कि आपको किस मोड में किस किस तरीके से कोर्स करना है। हाँ, लेकिन अब बेस्ट टाइम है कि आप एक बार अपना ऑप्शनल कर लें। सबसे बड़ी बात फ्रेंड्स कि आप अगर रिकॉर्डेड क्लास, अगर क्या आप लाइव क्लास करेंगे तो लाइव के साथ हम रिकॉर्डिंग देंगे आपको, केवल रिकॉर्डेड करते हैं तब भी रिकॉर्डेड होगा। हम रिकॉर्डेड क्लास में एक अच्छा काम आपके लिए क्या कर रहे हैं कि जो पिछला बैच कंप्लीट हुआ था, करीब 120 क्लासें एक से डेढ़ डेढ़ घंटे की, उनकी रिकॉर्डिंग एक साथ दे देते हैं। और जो नया बैच है जैसे जैसे आगे बढ़ता है इसकी रिकॉर्डिंग भी आपको मिलती रहनी है। दस महीने का एक्सेस है, जितना मर्जी आप देखें। तो चूंकि पिछले बैच की रिकॉर्डिंग एक साथ दे देते हैं तो इसका फायदा है कि इधर दो महीना आप लग जाएंगे, 20 दिसंबर से 20 जनवरी और 20 फरवरी, पूरा फरवरी मान लें, 60 दिन, अगर एक दिन में आप दो दो क्लास भी करेंगे तो 60 दिन मतलब दो महीने में एक बार आप अपना पूरा पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन ऑप्शनल कंप्लीट कर सकते हैं। डेढ़ डेढ़ घंटा भी क्लास माने तो तीन घंटा पर डे, कुछ क्लास एक घंटे की, कुछ सवा घंटे की, मतलब रोज अगर तीन घंटे भी देंगे आप और साठ दिन का समय आप 20 दिसंबर से 20 फरवरी, पूरा फरवरी मान लें हमने कहा, साठ दिन सत्तर दिन, तो देखिए आपके पास एक बेस्ट अपॉर्चुनिटी है कि पर डे केवल तीन घंटा देंगे तो आपका ऑप्शनल, मैं नहीं कह रहा हूं कि बहुत ऐसा तैयार हो जाएगा कि 300 में 200 मिल जाएंगे, अगर दो महीने में इतना तैयार जरूर हो जाएगा कि आप 160 170 तक पहुंच जाएंगे। और फिर उसके बाद जब आपका प्रीलिम्स हो जाएगा मार्च लास्ट या अप्रैल में, फिर दोबारा उसको और एक बार अच्छे से कर लेंगे तो जरूर आप 200 के ऊपर पहुंच जाएंगे। याद रखें कि सिविल सेवा की परीक्षा पास करना केवल कड़ी मेहनत से नहीं होता है, बल्कि एक सोची समझी रणनीति के तहत आप तैयारी करते हैं तो ज़्यादा बेहतर परिणाम ज़्यादा जल्दी पाते हैं। और ये समय है कि अब एक आप सही रणनीति डिसाइड करें, जबकि बार बार प्रीलिम्स की डेट आगे बढ़ रही है। ऐसा नहीं हो कि सारी एनर्जी, सारी ऊर्जा और समय केवल प्रीलिम्स की तैयारी में ही लगाए रखें और पता पड़ा कि प्रीलिम्स में टॉप कर गए लेकिन मेंस की तैयारी नहीं है, ऑप्शनल कमज़ोर रह गया। तो तो जब आपको अपॉर्चुनिटी मिल रही है, गोल्डन अपॉर्चुनिटी मिल रही है, समय बढ़ रहा है प्रीलिम्स का, तो साथ साथ आप थोड़ा सा मेंस स्पेशली अपने ऑप्शनल पर फोकस करें। आप इस बैच को ज्वाइन करें। Prabha ICS का ऐप आप गूगल प्ले स्टोर में जाके डाउनलोड कर सकते हैं।
Prabha ICS app, mobile number screen पर दिख रहा है, इस मोबाइल नंबर पे आप हमसे बात करके कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। Mobile number nine eight one zero six five one zero zero five, और फिर आप हमसे बात करके अपनी सुविधा के अकॉर्डिंग आप कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। फ्रेंड्स, ये भी बता दूं कि जो ये कोर्स है बीपीएससी के लिए तो है ही, लेकिन यूपीएससी और यूपीपीसीएस के लिए भी समान रूप से उपयोगी है। जो कॉमन टॉपिक हैं सिलेबस में उनकी हम कॉमन क्लास ही करते हैं, जो टॉपिक अलग हैं उनकी क्लास अलग से चलती है। लोक प्रशासन का अर्थ पढ़ते हैं तो वो यूपी, बिहार, यूपीएससी सबके लिए एक जैसा ही पढ़ाते हैं और ऐसा करना ज़रूरी है क्योंकि बीपीएससी में आप देखेंगे कई सारे प्रश्न यूपीएससी के रिपीट हो रहे हैं, यूपी में हमेशा से रिपीट होते रहे हैं। तो अब समय आ गया है और ज़रूरत है कि आप तैयारी यूपीएससी लेवल की करें, भले आप एग्ज़ाम बीपीएससी का दे रहे हैं और या यूपीपीसीएस या कोई और। तो ये बैच ऐसा नहीं है कि केवल बीपीएससी बल्कि यूपीपीसीएस और यूपीएससी के लिए भी समान रूप से उपयोगी है। आप अगर यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, आप अगर यूपीपीसीएस की तैयारी कर रहे हैं और आप अगर केवल बीपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, बैच समान रूप से उपयोगी है। जो समान टॉपिक है उनकी क्लास समान होती है, जो अलग टॉपिक है उनकी क्लास अलग से। जैसे बीपीएससी में कुछ टॉपिक बिहार स्पेशल पढ़ने होते हैं, उनकी क्लास हम अलग से करते हैं ताकि जिनका टारगेट बीपीएससी है वो वहाँ अच्छा कर पाए। तो फ्रेंड्स, Prabha ICS का ऐप डाउनलोड करें। 21 दिसंबर से बैच शुरू हो रहा है। मोबाइल नंबर दिख रहा है स्क्रीन पे, हमसे बात करें और अपना एडमिशन सुनिश्चित करें। 21 दिसंबर के पहले अगर आप एडमिशन लेंगे तो कुछ स्पेशल डिस्काउंट्स, स्पेशल ऑफर चल रहे हैं, आपको उनका भी बेनिफिट मिल जाएगा। हाँ, लेकिन वो ऑफ़र केवल 21 दिसंबर क्लास शुरू होने के पहले तक के लिए ही हैं। जैसे ही बैच शुरू होगा वो ऑफ़र सारे ख़त्म हो जाएंगे। तो आपको उसके पहले डिसीजन लेना है, अपना एडमिशन सुनिश्चित करना है। ऑफलाइन कोर्स में बहुत लिमिटेड सीट्स हैं, गिने चुने एडमिशन ही करने हैं क्योंकि 50% प्रेजेंस के साथ ही अभी हम क्लास चला रहे हैं, तो इसलिए बहुत लिमिटेड सीट्स हैं। फर्स्ट कम फर्स्ट बेस पे एडमिशन है। सो आप देख लें कि आपको किस मोड में कैसे क्लास करनी है। फ्रेंड्स, बहुत छोटा सा सिलेबस पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का है। जैसा आपको जानकारी होगी केवल एक ही पेपर होता है ऑप्शनल का बिहार में, 300 नंबर का, दो पार्ट हैं उसके। फर्स्ट पार्ट प्रशासनिक सिद्धांत है जिसमें 12 यूनिट सिलेबस में है। मूल अवधारणाएं संगठन के सिद्धांत इस तरह से करके 12 यूनिट सिलेबस में है। और सेकेंड पार्ट या सेक्शन 2 है इंडियन एडमिनिस्ट्रेशन, भारतीय प्रशासन, जिसमें छोटी छोटी सी 15 यूनिट सिलेबस में शामिल की गई हैं। कुल 27 यूनिट का सिलेबस है। वैसे साढ़े चार से पाँच महीने का पूरा बैच होता है, लेकिन मैंने कहा कि रिकॉर्डेड क्लास में हम पिछले बैच की रिकॉर्डिंग एक साथ आपको दे देते हैं, तो आपको ये फ़ायदा हो जाता है कि एक दिन में अगर आप दो क्लास भी कर लें, रोज़ तीन घंटा भी समय दे दें, तो आप साठ दिन में अपना कोर्स कंप्लीट कर सकते हैं।
आपके पास दस महीने का एक्सेस है, जितना मर्जी आप अनलिमिटेड टाइम देख सकते हैं। दो बार आप लाइव क्लास कर सकते हैं, पाँच महीने का एक बैच मतलब दो बैच आप लाइव क्लास कर सकते हैं। नोट्स देते हैं हम सॉफ्ट कॉपी पीडीएफ फॉर्मेट में। तो 21 दिसंबर फिर बता दूं, 21 दिसंबर से बैच शुरू होने जा रहा है। Prabha ICS का ऐप डाउनलोड करना है आपको गूगल प्ले स्टोर में जाके। मोबाइल नंबर स्क्रीन पे है, इस पे हमसे बात करके अपना एडमिशन करना है nine eight one zero six five one double zero five. धन्यवाद दोस्तों।